नमस्कार मैं हुने की तोर आप देख रहे हैं सत्यहिंदी.com चली एक नज़र डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर केंद्री ख्रीमंत्री अमिच्छा ने शनिवार को जारखन के छतरपूर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कॉंग्रेस को आरक्षन के मुद्टे पर चम कर खेरा। करती है बगर हमारे समिथान में कहीं पर भी धर्म के आधार पर आरक्षन का अस्थान नहीं है कोई भी धर्म विशेश को कभी भी आरक्षन नहीं दिया जा सकता। मिलता है तो कम किसका होगा पिछडा फर्ग तलित और आदिवासी का कम होगा। कॉंग्रेस पार्टीन तीनों का आरक्षन काट कर मुसल्मानों को दीना चाहती है। मैं राहुल गांधी से कहना चाहता हूँ कि भले ही आपके मन में कोई भी साजिश क्यों ना हो। जब तक पीजेपी है इस तेश में थर्म के आथार पर आरक्षन नहीं होगा। महराश्र के नांतेड में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए फ्रधान मंतरी मोधी ने कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी पर करारा हमला बोला है। उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने फर्ज़ी वाड़े में अपना ही रिकॉर्ट तोड़ दिया है। कॉंग्रेस के लोग संब्धान के नाम पर अपनी एक अलग लाल किताब पटवा रही है। कॉंग्रेस और उनके साथियों को बाबा साहिब के समिधान से नफरत है। प्रधान मंतरी मोधी ने आगे कहा कि आजादी के बाद कॉंग्रेस पार्टी ने बाबा साहिब के साथ सबसे पहला विश्वासखात कश्मीर में किया था। पूरे देश ने बाबा साहिब के समिधान को सुविकार किया लेकिन कॉंग्रेस पार्टी ने आर्टिकल 370 के सरीये कश्मीर में अलग विधान चलाया, कश्मीर में हमारे तिरंगे की जगा अलग जणडा चलाया, कॉंग्रेस ने जम्मु कश्मीर के दलितों को उनके कोई लंकवात की आख में चलता रहा, वहां अलगाववात फलता फूलता रहा, देश को पता भी नहीं चलने दिया कि इस तेश में 75 साल तक दो समिधान चले जारखन में 13 नवंबर को पहले चरण की पोर्टिंग से ठीक चार दिन पहले इंकम टेक्स विभाग ने बड़ी कारेवाई की है, मीडिया रिपॉर्ट्स के मताबिक मुख्यमंत्री हेमंत सौरेन के निजी सचीव, सुनील श्रीवास्तव और उनके करीबियों के यहां इंक इंकम टेक्स विभाग की है रेड रांची के अलावा जमशेदपूर में चल रही है, बताया जा रहा है कि रांची में साथ जगा और जमशेदपूर में चार जगा के करीब छापेमारी चल रही है, इंकम टेक्स विभाग की रेड में जमशेदपूर के अंजानिया इस पा पर विफाग ने 26 अक्तूबर को प्रांची, जमशेथपूर, किरीधी और कॉलकरता में 35 ठिकानों पर छापे मारी की थी सुनील श्रिवास्तफ के आवास पर छापे मारी को लेकर मुख्यमंत्री सौरेन ने प्रतिक्रिया दी है उन्होंने एनाई से पाथचीत में कहा कि रेड पढ़ना शुरू हो गया फाजपा का एक नया कैडर मैदान में निकल आया है सीएम सौरेन ने कहा कि कोई बात नहीं देखते हैं AI MIM प्रमुक और हैदराबाद से लोकसभा सांसत असदुद्दीन ओवैसी ने प्रधान मंत्री मोधी के एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे वाले पयान पर अपनी प्रतिक्रिया दी है उन्होंने कहा कि अब पीचे पी को टर लग रहा है कि उनका क्या होगा और अंगाबाद शेत्र में दूसरे नंबर पर सबसे ज़ादा किसानों ने आत्म हत्या की है 324 किसानों ने आत्म हत्या की ये सरकारी आंकडे हैं लेकिन ये लोग सेहात की बात कर रही है वो वैसी ने पूछा कि एक समुदाय से इतनी नफरत क्यों है आपको ये देखना चाहिए कि आपकी सरकार ने मराठा लोगों को आरक्षन क्यों नहीं दिया आपको देना चाहिए था ये उनकी एक्तम सही मांग है आपको बता दें कि इसते पहले कल शुकरवार को प्रधानमं कित्री मोदी ने महाराष्ट्र में चुनाव प्रचार के तौरान एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे का नारा दिया था देश के पुर्वत्तर राज्य मनिपुर में हिंसा की आग अब तक भी शांत नहीं हुई है सामने आ रही ताजा जानकारी के मुताबिक मनिपुर के चीरी चला दिया गया इस तौरान हतियारपन हमलावरों ने काउं में ताबर तोड फाइरिंग के साथ लूट पाड़ और आखचनी की बताया जा रहा है कि हमलावरों ने सतरा घरों को चला कर राख कर दिया पुलिस के मताबिक इस खटना में पीडिता के साथ सामोहिक पलातकार और हत्या की पारदात को अंजाम दिया गया है पीडिता के पती ने पुलिस को शिकायत दी और बताया कि ये क्रित्य अवैध खुस पैठियों की ओर से किया गया था लेकिन हमलावरों की पहचान अब तक नहीं हो पाई है पुलिस सुत्रों के अनुसार संधे है कि हमलावर म मनिपूर के जीरी बाम सिले से सामने आई इस खटना के पात आदिवासी संगठनों ने केंद्र सरकार से मनिपूर में कूकी जोमी हमार समुदायों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए हस्तशेप की मांग की है। मीडिया रिपॉर्ट के मताबिक चुला चांदपूर के आदिवासी संगठन इंडिजन स्ट्राइबल लीडर्स फोरम ने भी इस जगन्य अपरात के सिम्मेदार लोगों की ततकाल के रफ्तारी की मांग की है। मुख्यमंतरी उमर अब्तुला ने विधान सभा में बोलते हुए आगे इस बात पर सोड़ दिया कि उनकी सरकार का एजेंडा, वाटसेप, फेस्बुक और एक्स जैसे सोशल मीडिया प्लैटफरम तवारा तैन नहीं किया जाएगा। पीटियाई के एक रिपोर्ट के मताबिक विधान सभा में उप राज्येपाल के अभी भाशन के लिए धन्यवाद प्रस्ताओ पर अपने जवाब के तौरान अब्तुला ने कहा कि भगवान का शुक्र है। मैं ट्वीटर पर भहुत कुछ लिखता हूं लेकिन कुछ भी नहीं पड़ता। मैं जम्मू कश्मीर के लोगों को आश्वस्त करना चाता हूं कि हमारा एजेंडा लोगों द्वारा तैक किया जाएगा ना कि सोशल मीडिया उप्योग करता हूं त्वारा। अपने संबोधन में मुख्या मंतरी ने निर्वाचित प्रती निथियों से नीतिया पनाते समय फोशल मीडिया के रुच्छानों से आप्रभावित रहने का आग्रे किया। उमर अक्तुल्ला ने कहा कि चम्मू कश्मीर दुबारा एक पूर्ण राच्चे बने। प्रधान मंतरी ने चम्मू कश्मीर के लोगों से यह पादा किया है। है कि सत्तारूड महायूती कटपंधन में कोई एकता नहीं है। बुल्धाना में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए ठाकरे ने कहा कि अजीत पवार त्वारा योगी के पयान को आसुईकार करना यह दर्शाता है। कि सत्तारूड महायूती कटपंधन में कोई एकता नहीं है। इस परिद्रश्य में महाराश्र को यूपी के मुख्य मंतरी से कोई सबक सीखने की सरूरत नहीं है। महाराश्र में होने वाले विधान सभा चुनाव से पहले चुनाव आयोग के अधिकारियों ने शुकरवार को खोशना की कि पोटर्स को सियाही लगी उंगली दिखाने पर मुंबई में चुनिंदा दुकानों, रेस्टोरेंट और मल्टी प्लेक्स में 20 प्रतिशत तक की छ जा रही है, बता दें कि महाराश्र में 20 नवंबर को विधान सभा चुनाव होंगे, रूस, शनिवार और रविवार को अफ्रीकी देशों के विदेश मंतरियों के साथ एक पैठक का आयोजन कर रहा है, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रूसी प्लेक्सी रिसॉर्ट मे होने वाली इस पैठक का मकसद मौस्को के राशनीतिक, आर्थिक और सुलक्षा संबंधों को पढ़ाना और इस शेतर में पष्टिमी प्रभाव का मुकापला करना है, रूसी राश्रेपति व्लादिमिर पुतिन ने भी अफ्रीका में अपने प्रभाव को पढ़ाने के लि लिए हैं और सुलक्षा सहायता के लिए रूस से मदद मांगी है, अमेरिकी सरकार ने डोनल्ड ट्रम के राश्रेपति का पदभार संबहालने से पहले ही उनकी हत्या की साजिश के मामले में एक व्यक्ति पर आरोप तैक कर दिये हैं, अमेरिकी सरकार के मताबिक ट्रम की हत् अभियोग पत्र जारी किया इस अभियोग पत्र में अफगानी नाकरिक पर यह आरोप तैक किया गया कि उनको ट्रम की हत्या के लिए साजिश रचने और इसमें शामिल लोगों को निर्देश देने का काम दिया गया था, अमेरिकी सरकार ने बताया है कि अभी तक परहाद शकेरी को गिरफतार नहीं किया जा सका है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि शकेरी फिलहाल इरान में हैं